नमस्कार, आप सबका मेरा यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। टीचिंग पामिस्ट्री के अंदर देखो, जब मैं एनालिसिस करता हूँ, फ़ोन पे फीडबैक देता हूँ, तो क्यों हंड्रेड परसेंट सटीक बातें निकलती हैं, उसके पीछे रीज़न क्या है? आपने अपनी पामिस्ट्री को, अपनी आर्ट को बढ़ाना हो ना, तो कॉन्फिडेंस लेवल इतना ज़बरदस्त रखो कि दूसरों से कुछ मत पूछो। उन्होंने क्वेश्चन दे दिए ना, बस क्वेश्चन पर आपने आगे चलना है, मत बोलने दो उन्हें आगे। आप गलत हो ना, वो वो बता देगा नहीं हुआ। शुरू शुरू में आपको नहीं आता तो आप तब भी यही चीज़ें करो कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए। कुछ नहीं होता, मेरे को वो साइन दिख रहा था, आप ऐसे कहो, ठीक है, वो कहेगा गलत है, कुछ नहीं होता। आप सीख रहे हो तो कहो चलो जी हम सीख लेते हैं, लेकिन धीरे धीरे ये टेंडेंसी को बना लोगे ना, तो क्या होगा कि आपको जहां वो सही कहेगा ना, आपका कॉन्फिडेंस लेवल अंदर से ही बढ़ना शुरू हो जाएगा। पहली बात। अब देखो मुद्दा समझो, ये सूर्य पर्वत होता है। सूर्य पर्वत रिलेशंस को बताता है, अपॉर्चुनिटीज को बताता है, ठीक है, अपॉर्चुनिटीज और रिलेशंस को बताता है। रिलेशन हस्बैंड वाइफ के भी होते हैं, रिलेशन बहनों के भी होते हैं, भाइयों से भी होते हैं, माँ बाप से भी होते हैं, होते हैं नहीं होते हैं। तो यहां पर क्यों मैं कहता हूं बहनों की शादी उनके बच्चे, भाइयों की शादी उनके बच्चे, क्यों कहता हूं? यानी मेरे चैनल पर आकर आपने देखा होगा, एक हाथ किसी व्यक्ति का है, उसके घर की फैमिली में उनके बहनों के भाइयों के बच्चे कब हुए, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ये सब पता लग जाता है। तो it means भगवान भी तो रखता है ना भाई। हृदय रेखा किस चीज को बताती है? हृदय किसको बताता है? प्यार को, प्यार को। मैंने, मेरे, मेरे, मेरा भाई, मेरी बहन, समाज में क्या कर, कैसे चलना है, रिलेशंस को बताता है, नहीं बताता है? तो ये नहीं पकड़ोगे आप। सूर्य रेखा यश कीर्ति को बताती है, बस इसी में रहो यश कीर्ति में, कुछ नहीं आएगा आपको, कुछ नहीं आ सकता है। देखो मैं समझाता हूं आपको, देखो समझो, देखो एक फार्मूला दिखाता हूं आपको। अगर कोई एक स्क्वायर बना है और उसके साथ ये आठ बना है, ये लिख लो। अगर किसी का एडमिशन होना है, न, नहीं हो रहा है और ये साइन बन गया, उसका एडमिशन हो जाएगा। एमबीए में चाहता है, बीबीए में चाहता है, बीसीए में चाहता है, इंजीनियरिंग में चाहता है, मेडिकल में चाहता है, समझते रहना। मेडिकल का वैसे यहां से नहीं देखता, एक रेखा यहां बनी होगी, यहां से आते हैं मेडिकल्स के, ठीक है। एनीवे, ये अगर साइन आता है, मेडिकल भी मान लो, सारी चीजें मान लो आप, जितने भी कॉलेजेस में आप आप आते हो, ये अगर है आपका एडमिशन कोई माइक का लाल है जो ना हो पाए, ये समय सही है। लेकिन अगर यहां पर यह साइन है और वो व्यक्ति रिक्शा चला रहा है, ऑटो चला रहा है, वो व्यक्ति अपनी दुकान ले रहा है मान के चलो, तो ये उसके दुकान का बहुत बढ़िया टाइम पीरियड आएगा। समझ लो ये एक साइन है। देखो ये एक साइन कहां पर था, बताओ मुझे कहां पर है। ये एक साइन था, एक स्क्वायर था और उसके साथ ये रेखा को बनाया गया। ये देखो ये है साइन, ये है ना, ये तो है आठ, आठ का मतलब होता है कहीं आना जाना। ये क्या साइन है, सात, ये क्या सत्रह साल, ये सत्रह है ना, ये उन्नीस साल का टाइम पीरियड था, उन्नीस, ये बीस। अब देखो ये एक आइसलैंड था, देखो एक गुब्बारा, गुब्बारे के ऊपर ये लड़ाई झगड़े और इसके साथ ये प्रोग्रेस लाइन पे है ना, स्टडी में दिक्कत, बोलो स्टडी में दिक्कत है क्योंकि ट्रायंगल बना हुआ है, फेल हो गए थे, लड़ाई झगड़े हुए थे, ठीक है। तो यानी आप, और इसके साथ ये देखो आठ बना हुआ है ना, तो ये घूमने, ये घूमने सोलह साल। अब एक और तरीका सिखा देता हूं, यहां पर ये आइसलैंड है, एक प्रोग्रेस लाइन जिस पर आइसलैंड हो या इस पर ही पूरा का पूरा आइसलैंड हो, डेथ हो जाती है या बहुत जबरदस्त बीमार होता है। तो ये पंद्रह साल पर कोई बीमार हुआ, ठीक है। अब ध्यान देना, इस जगह पर ट्रायंगल विद प्रॉपर्टी का साइन है, ट्रायंगल विद प्रॉपर्टी आपका फायदा, लेकिन यह बीमारी की रेखा भी है, यानी ये यही व्यक्ति जो यहां बीमार हुआ है इसके कारण पकड़ा। ये दादाजी थे, इनके अगेंस्ट में एक प्रॉपर्टी, इनको लाभ मिला था, देख रहे हो, इनको लाभ मिला था। ये पकड़ना सिखा रहा हूं ना मैं आपको, लेकिन आपको समझ नहीं है कि इन चीजों की क्या क्या इंपॉर्टेंस होती है। अब देखो ध्यान से दिखाता हूं, ये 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 इक्कीस साल से इनका एक ट्रायंगल बना हुआ है ना, और कुछ करना है, कुछ करना है ट्रायंगल। ये मैं कुछ और काम करता हूँ यार, इसमें मैं इक्कीसवें साल पे ये कुछ और भी चाहता हूँ मैं करने के लिए, तो ये वो चीज़ें हैं। तो देखो, अच्छा अब मैं आपको विदेश विदेश बताता हूँ। देखो ये तो लड़ाई झगड़े होते हैं घर पर, ये हो गया ना, तेईस साल से शुरू हुए, ये चौबीस पर मेजर दिक्कत, मेजर दिक्कत, यहां पर इनके पिताजी को स्ट्रोक आया था, ठीक है। ये देखो हेल्थ प्रॉब्लम लिखो इस जगह पर, <clears throat> ये वाली रेखाओं पर, किसी रेखा पर कोई आठ घूम जाएगा, दूसरी स्टेट या विदेश, दूसरे स्टेट या विदेश, कुछ करना है जॉब यहाँ पर, ये क्या है? चेंज, हाँ चेंज हो जाएगा। तो कितने अच्छे अच्छे साइन बता रहा हूँ। चलो आपको पहले, सबसे पहले मैं ये दिखाता हूँ, ये साइन दिखाता हूँ, मैं आपको समझ आएगा कि कैसे मैं इन चीज़ों को पकड़ता हूँ। देखो लॉजिक समझाता हूँ। ये है, ये वाला देखो, ये वाला साल क्या था? अट्ठारह, समझते रहना, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, समझते रहना। इस पर ये साइन क्यों बनाए, ये साइन क्यों बने? बहन की शादी, बहन की शादी, तो कैसे पकड़ रहा हूं मैं? इस जगह पर, इस जगह पर ये साइन क्यों बनाया हुआ है, ऐसे करके ऐसे क्यों बनाया हुआ है? पच्चीसवें साल पर क्यों बना हुआ है बताओ मुझे। ये साइन यहां पर है, इट मीन्स पच्चीसवें साल पर विदेश, पच्चीसवें साल पर इधर ट्रायंगल होगा, इस जगह पर ट्रायंगल होगा, क्योंकि ये अपॉर्चुनिटीज होती है ना, ये देखो अपॉर्चुनिटीज होती हैं, यहाँ ट्रायंगल्स बनने शुरू हो जाएंगे। पच्चीसवें साल पर इधर देखो ट्रायंगल होगा, ये ये देखो। तो अपॉर्चुनिटीज को पकड़ लिया करो तो पता लग जाएगा। यानी नीचे वाला टाइम पीरियड आपके घर पर, ये देखो ये क्या है, ये क्या है, ये वाले साल पर एक, ये क्या साल है, अट्ठाईस और उनतीस साल राहु का प्रभाव चल रहे हैं ना, राहु के प्रभाव चल रहे हैं, तो अट्ठाईस और उनतीस में प्रॉपर्टी, कंस्ट्रक्शन, ये सारी चीजें होंगी। बहुत मुश्किल है ये पामिस्ट्री, बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। तो लॉजिक समझाता हूँ, ग्राफ से ज़्यादा आसानी से समझ आती है। देखो यहाँ पर मैंने एक साइन दिखा था बीस साल बहन की शादी, उन्नीस में बहन का कोई रिश्ता आया होगा क्योंकि ये साइन बनाया हुआ था, मैंने कहा नहीं होगी। बाईस में अगर आप कोई विदेश, ये देखो ये पहले सत्रह में फेल हुए थे ना, यहाँ पर अगर विदेश में जाना चाहते हो, क्योंकि जो ये लंबा बनेगा ना ये विदेश होगा, ये वीज़ा यहाँ चले गए, इस रेखा ने इसको टच कर रखा था, चले गए। ये बहन का बच्चा, ये आइसलैंड, ये सत्ताईस से उनतीस साल, ये बहन का ससुर या सास बीमार, अरे बाप रे, ये क्या था? देखो मैं यहां पर मैंने क्या कहा था, देखो मैंने किड लिखा है, मैं समझाता हूं। मैंने कहा आपका, क्योंकि यहां ट्रायंगल था ना, मैंने कहा लड़का होगा, इकतीस से बत्तीस साल के बीच में, लेकिन इकतीस में इनकी बहन की शादी भी हुई थी। ये देखो भगवान ने क्या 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 चीजें कर रखी हैं। मैंने क्या किड पकड़ा, किड हुआ इकतीस से बत्तीस में, लेकिन वो भी लड़का हुआ, लेकिन बहन की भी शादी थी। आप समझ रहे हो, ये पकड़ना कितना जो यहां पर सब कुछ होगा, वो आपने स्किप कर दिया। आप पिक्चर की क्वालिटी है, मैं तो देख सकता हूं, मैं तो देख सकता हूं। अब देखो यहां मैं मैं रियल एस्टेट लिखा है तो रियल एस्टेट का काम होगा, यहां से शुरू हुआ है इंटरेस्ट लेना। ये इंटरेस्ट, ये से ये रेखा जब भी जाएगी ना ऐसे करके उल्टा बनेगा ना, ये इंटरेस्ट पैदा करता है। ये कहाँ किसी किताब में पढ़ोगे क्या आप ये फार्मूले? ये किताब में फार्मूले पढ़ोगे क्या? देखो ये साइन का सम, मतलब समझाता हूँ, ये ये दिखाता हूँ पहले साइन। ये देखो ये साइन ये है ना, बीच में आइसलैंड है ना, ये साढ़े पैंतीस साल है, इनके काम में दिक्कत आएगी। देखो जब भी कोई आइसलैंड ऐसे आएगा ना, काम में दिक्कत आएगी। मैन्युफैक्चरिंग वाले काम में दिक्कत आई थी, इस जगह एक नया प्रोडक्ट प्रोजेक्ट प्रोडक्ट लॉन्च किया था इन्होंने, उसमें दिक्कत आई थी। ओहो एक साइन और आया है, बहुत बढ़िया साइन है, मैं दिखाता हूं। दो दो हाथ वही है, वही चीज है, एक हाथ और दिखाऊंगा, लेकिन आपको चीज समझा देता हूं कि देखो फायदा फायदा और ये फायदा और नुकसान है, समझते रहो। देखो हमने क्या देखा, एक स्क्वायर था, ठीक है, ये स्क्वायर और ऐसे था, लेकिन ये रेखा को घुमा दिया गया था। यहां आइसलैंड आया हुआ था, लेकिन ये ट्रायंगल बनाया हुआ था। ये देखो ये ट्रायंगल है, ये देखो ये छुटकू सा ट्रायंगल है, ये छुटकू सा, लेकिन आइसलैंड भी है, घुमाया भी गया है। ये अड़तीस साल, ये उनतालीस साल, यहाँ पर आइसलैंड है। लेकिन ये साइन है क्या, मैं समझाता हूं ये साइन क्या है। देखो इसको मैंने ग्राफ में आपको ले जाता हूं, फिर दिखाता हूं ये साइन को। साइन क्या था, एक स्क्वायर, ये एक प्रॉपर्टी, ये ये पूरा ट्रायंगल और काम को बढ़ाना। सैंतीस से रियल एस्टेट में, रियल एस्टेट के काम में इन्होंने एंटर करा, उसमें तो लाभ होगा होगा। और रही बात इस जगह पर, तो यहां पर ये आइसलैंड आ गए थे, लड़ाई झगड़े, तो ये आप यूनिट थी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, यहां पर इन्हें लॉस हुआ, ये हाथ ये था। तो एक ही समय पर लॉस और फायदा, इन्होंने रिकवरी कहां करी, रियल एस्टेट पे करी, यहां लॉस करा। अगर ये पैरेलल नहीं चलाते, और मैंने कहा आपका इंटरेस्ट यहां से बड़ा था, ये तो ये हाथ है, एक और हाथ दिखाता हूं। ये 61 इयर्स ओल्ड व्यक्ति हैं, 61 इयर्स ओल्ड व्यक्ति हैं। देखो मैं आपको सिखाता हूं, ये जो साइन है ना, ये साइन क्या है, ये समझ आ रहा है? ये साइन क्या है? मैं समझाता हूँ ये साइन क्या है। ये साइन था, पहले एक नीचे की रेखा ऐसे बनाई थी, ठीक है, इस पर दो रेखा बना दी गई। पहले ये हाथ ही दिखा देता हूँ। देखो ये है वो हाथ, देखो ये साइन क्या है, ये बहुत प्रॉफिट देगा, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देगा। देखो मैं समझा देता हूँ, ये है इनकी लाइफ में एक, इस पे दो रेखा आ गई ना, इस पे दो रेखा आई हुई है ना इकट्ठी, एक दो, ये ऊपर वाली रेखा है, समझते रहना। यहाँ पर ये और ये, ये जो बनाया गया है ना, ये एक प्रॉपर्टी परचेस करी गई है। मैंने कहा डेढ़ गुना फायदा होगा, अगर पचास लाख की है तो लगभग डेढ़ करोड़ की दो, दो गुना फायदा होगा, ठीक है, समझते रहना। इसके बाद एक स्क्वायर है, ठीक है। अब इन्होंने कहा कि सर ये मैंने बेचूंगा तो मुझे कितना फ़ायदा होगा, तो कैसे आपने समझा कि यहाँ पर फ़ायदा होगा? ये साइन है क्या, पहले तो ये समझो आप, आपने ये साइन है क्या, मैं समझाता हूँ ये साइन क्या है। दो रेखा एक प्रॉपर्टी, ठीक है, यहां पर आकर ये दो रेखा आ जाएंगी, ये बेचना होगा ना तो दो रेखा आ जाएंगी। ये देखो ये दो रेखा आ गई, ये दो रेखा आई हुई है ना, ये देखो ये, ये बिकेगी प्रॉपर्टी। तो ये देखो ये यहां खत्म हो गया ना। अब वो क्वेश्चन पुटअप करता है कि सर ऐसा फायदा मुझे और भी कभी जिंदगी में और होगा? कहो नहीं होगा। ये दो रेखाएं कहां आ रही हैं? नहीं आ रही ना पूरे हाथ में, इसी जगह पर आ रही है, ऐसा फायदा नहीं होगा। अब ये किसी की लाइफ में होता है ना। अब ये इन्होंने कहा सर ये तो भगवान हनुमान जी का जो है मेरे पास आशीर्वाद था कि ये हम लोगों ने ना प्रॉपर्टी ले ली, अब हमें इनका फ़ायदा। तो मैंने कहा कि चौंसठ साल से पहले पहले बेच दीजिएगा और उसके अगेंस्ट में एक प्रॉपर्टी परचेस करनी है, उसके अगेंस्ट में। देखो जैसे ही ये प्रॉपर्टी परचेस करते हैं एक, एक स्क्वायर बना हुआ है। मैंने कहा वो भी फ़ायदा देगी, वो भी फ़ायदा देगी। तो ये तो एनालिसिस हो जाएगा ना। लेकिन ये साइन पकड़ लो, अगर किसी की मैं बता देता हूं, ये एक भाग्य रेखा है, मान के चलो ये भी भाग्य रेखा है, समझते रहो। ये ऑफ शूट है, ये भी एक ऑफ शूट है, समझते रहो। ऐसे हाथ देख लो ना कभी आप, भूल कर भी मत कह देना कि ये लाखों कमाएंगे, ये करोड़ों कमाएंगे। ये एक रेखा, ये उसकी सहायक रेखा, अब डबल, ये मत कहो डबल डबल काम होंगे। अब ये तो मैंने आपको इतनी स्पेस दे दिया, स्पेस नहीं होगा, साथ में पैरेलल चलती हुई रेखा होगी।
यानी दो रेखा इकट्ठी चल रही हैं, दो रेखा ये चल रही हैं, और इस पर अगर आपने देख लिया कि एक रेखा कट ये लगा दी, ये लगा दी, तो ये समय अच्छा है। अगर यहां पर सिंगल रेखा है, अगर ये सिंगल रेखा है, अब इन्हें इतना फायदा नहीं होगा जितना यहां फायदा हुआ। तो ये लॉजिक है ये समझाने का। अभी एक वीडियो आया है कि आ, उन्होंने कहा कि जीवन रेखा अगर ऐसी हो तो बड़े बदलाव होते हैं जिंदगी में। जीवन रेखा से बदलाव कैसे हो सकते हैं? ये लॉजिक नहीं समझ आया कि जीवन रेखा से बदलाव होते हैं। कभी तो कहते हो राहु रेखा से बदलाव होते हैं, कभी कहते हो अगर जो भाग्य रेखा पे कट का निशान है तो उससे बदलाव होते हैं। ये लॉजिक नहीं समझ आया कि रटी रटाई बातें कि इन्हें ये नहीं समझ आता कि अगर कोई रेखा यहां पर टच होकर यहां निकलती है, कहते हैं ये माइंड लाइन है, ये रेखा भी माइंड लाइन है। उन्हें ये नहीं समझ, फिर बस इतना कहते हैं यहां ये है तो फिर पिताजी से रिलेटेड जो है वो नुकसान होगा, उन, उनको कोई नुकसान होगा। एक रटी रटाई बातें हैं यहां पर, ऐसे नहीं होता। अब मनी ट्रायंगल नहीं है इसलिए ना आपको ना बहुत ज़्यादा आपको प्रभाव पड़ेगा। एक राहु रेखा भी होगी ना प्रभाव डालेगी। वो एक नया उनको वीडियो आया, मैंने यहाँ पर देखा, यहाँ तक पहुँचते पहुँचते ना वो ना सैंतालीस साल पर पहुँच गए, इधर इकहत्तर साल पर पहुँच गए, ये इकहत्तर साल हो गया इनका। ओ my God. अच्छा एनीवे, अगर यहाँ पर मस्त देखो, आप एक बात बताओ, ये कोई बहुत, मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि एलन मस्क जो है वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी है, उसके हाथ में भी मनी ट्रायंगल नहीं है, मनी ट्रायंगल नहीं है। तो मनी ट्रायंगल ना होने से ये कैसे कह सकते हो कि आप कि वो उसको जो है ज़्यादा तकलीफ आएगी? मनी ट्रायंगल से क्या तकलीफ आएगी? जोड़ नहीं पा रहा, जोड़ नहीं पाने का साइन क्या है? ये है भाग्य रेखा, जिंदगी में नहीं जोड़ पाएगा। लो जिंदगी में ऐसे खर्चे होंगे, लो ये रेखा पर क्रॉस लगा दिए, कमाओ पांच लाख रुपया महीना, कमाओ ऐसी रेखा पे कमाओ पांच लाख रुपया महीना, छह लाख रुपए का खर्चा, छह लाख रुपए का खर्चा आ जाएगा, कभी साढ़े चार का, कभी छह का, कभी पांच का, सब जिम्मेदारियां। बहन दुखी हो गई है, भाई दुखी हो गया है, उनके बच्चों को, को, को पे खर्चा, ससुर जी बीमार हो गए हैं। एक तरीका बता रहा हूं, जिम्मेदार ग्रेविटेशनल फोर्स रेखा है, बांध के रखेगी खर्चे, ये खर्चे, ये खर्चे, ये कोई नहीं है ऐसा कि ये चंद्र पर ये क्रॉस है तो ये आपका मेरा जीवन क्या होगा या नहीं होगा। इसका मतलब है कि भाग्य रेखा को देखता हुआ क्रॉस है, आपकी लाइफ में आप जितना मर्जी कमा लो, ऐसी रेखाओं के सामने ये वाले चिन्ह आ जाए।
मुसीबत है, मुसीबत है। दो रेखाओं के सामने, दो खड़ी रेखाओं के सामने आइसलैंड हो, ऐसे हो आइसलैंड, ऐसे आइसलैंड हो, यहाँ पर ये फंस गए, फंस गए, फंस गए। ये वाला जो चीजें आप काम करोगे, यहाँ पहले करते वक्त दिक्कत और बाद में दिक्कत। मैं कितने फार्मूले बताऊं आपको। ये फार्मूला है, पकड़ लो, एक स्क्वायर बना लो। ये मैंने पेट्रोल पंप खोलना है, खोल के दिखाओ, दो करोड़ रुपए लगेगा, हाँ तीन करोड़ का नुकसान होगा। अच्छा चल रहा था, पता नहीं क्या हुआ, सब सब रद्दी हो गया। ये देख लो। एनीवे, वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।